Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ namkeen papdi. इस पापड़ी को अगर आप एक बार खा लेते हो ना, कभी इसका स्वाद नहीं भूल पाओगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी और क्रिस्पी है। इस नमकीन को बनाने का जो प्रोसेस है वो एकदम अलग और हटके मैं आज आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो पूरे वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। चलिए इस रेसिपी को शुरू करेंगे। रेसिपी कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले मैंने लिया हुआ है यहाँ पर 300 ग्राम मैदा। मैदे की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है, जितना पापड़ी बनाना चाह रहे हैं आप उस हिसाब से। और मैदे को अच्छी तरह से छान लीजिए ताकि उसमें कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें ना हों। उसके बाद हमें चाहिए नमकीन, क्योंकि हम यहाँ पर namkeen papdi बना रहे हैं। तो मार्केट के इस नमकीन का यूज़ करके जब हम पापड़ी बनाएंगे ना, वाह, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने लिया हुआ है यहाँ पर ये मिक्स नमकीन। ये नमकीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है खाने में, मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं इस नमकीन का यूज़ करने वाली हूँ। आपको जो नमकीन पसंद है आप उस नमकीन का यूज़ करके namkeen papdi बना सकते हैं। साथ में मैंने आप लोगों को बताने के लिए लिया हुआ है ये सेव। तो मैंने यहाँ पर ये बालाजी की सेव लिया है, आप कोई भी सेव ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें नमकीन को जो है ग्राइंडिंग जार में डाल करके ग्राइंड करना है। तो जितना नमकीन आप लेना चाहें क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम मैदे में ये 100 ग्राम नमकीन का यूज़ किया हुआ है। कैप लगाइए, ग्राइंड करके इसे हम तैयार करेंगे। नमकीन ग्राइंड होने के बाद हल्की सी गीली गीली से हो जाएगी, क्योंकि इसमें काफ़ी ऑयल रहता है। ध्यान रखिएगा कि नमकीन हमें एकदम बारीक ग्राइंड करना है, बिल्कुल भी जो है इसमें बड़े दाने नहीं होने चाहिए। तो सारी तैयारी हमारी हो चुकी है, चलिए हम डो तैयार करेंगे। तो डो तैयार करने के लिए मैदा ले लिया है मैंने, इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन का फ्लेवर पापड़ी में बहुत टेस्टी लगता है, तो अजवाइन को हाथ से जो है थोड़ा सा प्रेस करते हुए ऐड करिए ताकि उसका फ्लेवर उठ के आए। साथ में आधा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे और इसी के साथ आधा चम्मच सफ़ेद नमक ऐड करेंगे। नमक की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। सभी चीज़ों को पहले सूखा सूखा अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। फिर इसमें हम ऐड करेंगे नमकीन का पाउडर जो हमने ये तैयार किया हुआ था, इसे हम ऐड करेंगे। साथ में मोवन के लिए ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। तो दो चम्मच रिफाइंड ऑयल मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, आप चाहें तो घी का यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। जब ये बढ़िया से मिक्स हो जाएगा ना, तो आप देखोगे कि आपका जो मैदा है ये काफ़ी मतलब कि गीला गीला सा हल्का लगने लगा है, बंधने टाइप का लग रहा है। ये देखिए, इस तरीके से बांध करके देखिए, मैदा बढ़िया से बंध रहा है ना, मतलब आपने मोवन एकदम परफेक्ट यूज़ किया हुआ है। इससे आपकी पापड़ी अच्छी बनेगी और खस्ता रहेगी। उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए डो तैयार करेंगे। ध्यान रखिएगा नॉर्मल टेम्परेचर का पानी यहाँ पर हमें यूज़ करना है, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म।
तो डो हमें यहाँ पर सख्त तैयार करना है। जब सख्त डो रहेगा ना तो पापड़ी आपकी ज़्यादा अच्छी बनेगी। अगर डो आपका सॉफ्ट हो जाता है ना तो पापड़ी आपकी चिपकने लगती है। तो ये देखिए यहाँ पर डो हमारा रेडी हो चुका है। अब हमें डो को तीन चार भाग में डिवाइड कर लेना है, यानी बड़े बड़ी जो है लोई तैयार कर लेना है। उसके बाद आप चाहें तो चाकले पे जो है पापड़ी बनाने के लिए बेल सकते हैं या फिर किचन की टेबल पर। तो मैं यहाँ पर किचन की ये टेबल पे कर रही हूँ ताकि बड़े जो है एक बार में हम बड़ा सा बेल पाएँ और ढेर सारी पापड़ी बना पाएँ। तो आराम से बेलन से इसे बेलते हुए पतला कर लीजिए। जितनी पतली आप रोटी बनाते हैं उतना ही पतला जो है आपको यहाँ पर बेल करके तैयार करना है। उसके बाद हमें पापड़ी को कट करना है। तो कोई भी आप कुकीज़ कटर ले सकते हो या फिर ऐसे जो है ना किसी डब्बे का ढक्कन यूज़ करके पापड़ी को गोल गोल काट लेंगे। साइज़ पापड़ी की आप पे डिपेंड करता है कि आप छोटी बड़ी या फिर मीडियम जिस साइज़ की पापड़ी काटना चाहते हैं उस हिसाब से पापड़ी काट करके पहले तैयार कर लीजिए। उसके बाद अगर आप ऐसे ही पापड़ी को फ्राई करते हो तो ये फूलने लगेगी, इसीलिए हम एक कांटा चम्मच लेंगे और कांटा चम्मच से छोटे छोटे जो है यहाँ पर छेद कर देंगे, जिससे कि पापड़ी आप फ्राई करोगे तो बिल्कुल भी फूलेगी नहीं और काफ़ी क्रिस्पी बनेगी, क्योंकि ये फूल जाएगी तो सॉफ्ट हो जाएगी और हमें पापड़ी क्रिस्पी चाहिए। तो सारे जो है पापड़ी को मैंने होल करके तैयार किया है। जो एक्स्ट्रा मैदा दिख रहा है ना, यानी डो है हमारा, इसे हम निकाल लेते हैं। इसे हम जो है फिर से बेल करके पापड़ी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि हमें पापड़ी कितना मोटी रखना है। तो ये देखिए एकदम मीडियम रखना है, ना बहुत ज़्यादा मोटी ना बहुत ज़्यादा पतली। तो इसी तरीके से हमें सारे डो को बेल करके और पापड़ी काट के तैयार करना है। अब आइए आपको छानने का तरीका बताती हूँ। तो छानने के लिए ऑयल गर्म होने के लिए रखिए, गैस का फ्लेम जो है ना लो रखिएगा। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो लो कर दीजिए और पापड़ी डाल करके फ्राई करेंगे। तो धीमी धीमी आंच में जब आप पापड़ी को फ्राई करोगे ना, अंदर तक अच्छे से पापड़ी आपकी फ्राई होगी तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर आप तेज़ आंच में फ्राई कर लेते हो तो पापड़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। कलछी से अलट पलट करते हुए चार पाँच मिनट में आपकी पापड़ी फ्राई हो जाएगी। जैसे ही आप देखो कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो रहा है, जैसे कि ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दिखने लगी है। अब हम इसे ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं और किसी भी जो है टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर पे इसे रख दीजिए ताकि बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल जो है पापड़ी में ना रहे। इसी तरीके से बाकी पापड़ी भी हमें फ्राई करना है और इसे कोई भी एयर कंटेनर में स्टोर करके हम महीने दो महीने रख सकते हैं आराम से, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी पसंद आई होगी। आप अपने घर पे बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.